जय हिंद एवरीवन, DESIRETOLEARN के Daily Current Affairs series में आपका स्वागत करता हूं। मेरा नाम है SAGAR गुप्ता। तो आज हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं 24 और 25 OCTOBER के CURRENT AFFAIRS। इसमें हम जानेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, और अगर आपने पुराने वीडियोस को मिस करा है तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि पहले आप पुराने वीडियोस ज़रूर देखिएगा, उससे आपकी जो Daily Current Affairs है उससे काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पे चीज़ों में अपडेट मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा आपका जो नॉलेज है यहाँ पे इंक्रीज हो पाएगा। बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि फर्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपका क्या है। अगर हम फर्स्ट आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें, आपको पता है कि अभी हाल ही में यहाँ पे फिफ्टी फिफ्थ एडिशन आपका जो होस्ट होने वाला है International Film Festival of India, जिसे हम इफी के नाम से भी यहाँ पे जानते हैं। और अगर हम आपसे बात करें ये होस्ट कौन करता है, तो ये बेसिकली होस्ट करता है, हर साल यहाँ पे होस्ट करता है गोवा। ठीक है, तो आपसे ये पूछा गया है कि इस बार की जो फोकस कंट्री होगी वो इस बार की फोकस कंट्री कौन सी होने वाली है। ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं इस बार का जो एडिशन नंबर रहेगा वो कौन सा रहेगा, वो रहेगा आपका फिफ्टी फिफ्थ एडिशन, और ये आपका बाईस से, सॉरी, बीस से अट्ठाईस नवंबर तक यहाँ पे ये चलने वाला है। और अगर मैं आपसे बात करूं इस बार की फोकस कंट्री आपसे कौन सी होने वाली है, तो ये होने वाली है बेसिकली ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया इस बार की यहाँ पे फोकस कंट्री होगी। अगर मैं आपसे बात करूं इसकी यहाँ पे स्थापना कब की थी, फर्स्ट आपका कब सेलिब्रेट किया था, तो ये सेलिब्रेट किया था 1952 में। ठीक है, अगर हम आपसे बात करें फिफ्टी फोर्थ, ठीक है, फिफ्टी फोर्थ इफी के बारे में, तो अगर हम आपसे बात करें फिफ्टी फोर्थ इफी के बारे में, तो ये कहाँ पर होस्ट किया था, ये भी होस्ट किया था आपका गोवा में। और अगर हम आपसे बात करें कि इसमें कौन-कौन से आपके इंपॉर्टेंट अवार्ड्स यहाँ पे दिए जाते हैं, तो फर्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट अवार्ड दिया जाता है वो दिया जाता है गोल्डन पीकॉक अवार्ड। ठीक है, गोल्डन पीकॉक अवार्ड की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये बेसिकली किसको दिया था, ये दिया गया था आपका एंडलेस बॉर्डर को। ठीक है, याद रखिएगा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंडलेस बॉर्डर को। और अगर मैं आपसे बात करूं कि इसमें एक और अवार्ड यहाँ पे दिया जाता है जिसमें, जिसका नाम है Satyajit Ray lifetime achievement award, और ये किसको दिया गया था, ये दिया गया था माइकल डॉगलस को। ठीक है, काफी बड़े दिग्गज डायरेक्टर हैं, आप इनका नाम याद रखेंगे। और अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें कि बेस्ट वेब सीरीज यहाँ पे किसको दिया था, दो हज़ार चौबीस, अ, जो हज़ार, दो हज़ार तेईस का हुआ था, वो किसको दिया था, तो वो दिया गया था पंचायत को। ठीक है, तो ये छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, और आपको पता है कि पुराने भी आपसे CURRENT AFFAIRS पूछे जाते हैं, तो मैं इसलिए आपको ये इसके साथ बताते चल रहा हूँ। ठीक है, तो याद रखिएगा फिफ्टी फिफ्थ ईफी कहाँ पर होगा, ये होगा आपका गोवा में। और इस बार की जो फोकस कंट्री है वो कौन सी होने वाली है, वो होने वाली है ऑस्ट्रेलिया। और इसको होस्ट कौन करता है, इसको होस्ट करता है Ministry of Information and Broadcasting. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में आपका जो कजान डिक्लेरेशन ये बेसिकली अडॉप्ट किया है, तो ये इसका रीजन क्या है, ये क्या करेगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको पता होगा कि यहाँ पे जो ब्रिक्स की जो मीटिंग है, ठीक है, जो ब्रिक्स की मीटिंग है इस बार कहाँ पर होस्ट की गई, तो ये होस्ट की गई आपके कजान में। और ब्रिक्स में आपको यहाँ पे जो मेंबर्स हैं वो भी आपको यहाँ पे मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी आपको बताया था। और इसमें 12 मेंबर्स को यहाँ पे और यहाँ पे चेयरमैनशिप सॉरी मेंबरशिप देने की बात की गई है, अलायंस में इंक्लूड करने की यहाँ पे बात की गई है। तो आप वो चीज़ भी यहाँ पे याद रखेंगे। और आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे पता होना चाहिए कि जो कजान डिक्लेरेशन है और ये बेसिकली क्या करेगा, तो इसमें यूएन में रिफॉर्म्स लाने की कोशिश करेगा। और यहाँ पे जो पैलेस्टाइन की मेंबरशिप के लिए यहाँ पे बात की गई है आपके जो कजान डिक्लेरेशन हुआ है उसमें, तो याद रखिएगा जो फिफ्टी जो सिक्सटीन आपकी सबमिट हुई है ब्रिक्स की, वो कहाँ पर हुई है, कजान रशिया में। और इसमें क्या बात हुई है, इसमें बात हुई है पैलेस्टाइन को हम लोग फुल मेंबरशिप के लिए सपोर्ट करेंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में महात्मा गांधी लीडरशिप अवार्ड यहाँ पे किसको दिया गया है, ठीक है। ये बेसिकली अवार्ड यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये अवार्ड दिया गया है आपका दारा दारा सिंह खुराना को। और अगर हम आपसे बात करें कि ये बेसिकली क्यों दिया जाता है, तो ये बेसिकली अवेयरनेस और अवेयरनेस इन की जो मेंटल हेल्थ होती है उसके लिए यहाँ पे दारा सिंह खुराना को ये अवार्ड दिया गया है। इस अवार्ड को हम लोग year of youth champion award भी यहाँ पे बोला जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा year of youth champion award भी यहाँ पे बोला जाता है। और बेसिकली अगर हम आपसे बात करें जो अवेयरनेस मेंटल प्रोग्राम है, इसलिए यहाँ पे इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो याद रखिएगा महात्मा गांधी लीडरशिप अवार्ड, ये अवार्ड दिया जाता है यूके के द्वारा और ये दिया गया इस बार दारा सिंह खुराना को। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं पोलियो दिवस की। पोलियो दिवस की अगर हम आपसे बात करें तो पोलियो आपका कब यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। पोलियो की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये हम लोग सेलिब्रेट करते हैं यूएन डे के साथ, United Nation Day. United Nation Day भी आपका 24 OCTOBER को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो हम लोग वर्ल्ड पोलियो डे भी हम सेलिब्रेट करते हैं 24 OCTOBER को। अगर हम आपसे इसकी थीम की बात करें तो थीम आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसकी थीम आपकी क्या है, a global mission, a global mission to reach every child, ठीक है। ये एक ग्लोबल मिशन है जहां पे हमें हर एक चाइल्ड के पास यहाँ पे हमें पहुंचना है। और अगर हम आपसे बात करें भारत में यहाँ पे पोलियो को कब रिमूव कर दिया था, तो ये रिमूव करा था आपका दो हज़ार च-, दो हज़ार चौदह में। अगर मैं आपसे बात करूं अभी कौन सी कंट्री को अभी मलेरिया फ्री यहाँ पे डिक्लेयर किया है डब्ल्यू एच ओ ने, तो ये किया है आपका इजिप्ट ने। प्रीवियस क्लास में ही हम लोगों ने ये ऑलरेडी डिस्कस किया था। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि अभी हाल ही में दीपिका कुमारी ने यहाँ पे सिल्वर मेडल यहाँ पे जीता है आर्चरी वर्ल्ड कप में, ठीक है। तो आपको बताना है ये बेसिकली आर्चरी वर्ल्ड कप कहाँ पर हुआ था। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि दीपा कुमारी ने कौन सा मेडल जीता है, तो ये जीता है सिल्वर। और इस बार का जो आर्चरी वर्ल्ड कप हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, वो हुआ था आपका किधर, वो हुआ था आपका मैक्सिको में, ठीक है। मैक्सिको का कैपिटल क्या है, मैक्सिको सिटी। अगर हम आपसे बात करें, मैक्सिको अभी काफी ज्यादा न्यूज में रहा था क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट यहाँ पे चुनी गई है, जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है क्लाउडिया शेनबॉम। क्लाउडिया शेनबॉम, ये नाम आप याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपसे अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि दीपिका कुमारी ने किसको हराया था, तो ये हराया था बेसिकली एक चाइना के यहाँ पे, चाइना के यहाँ पे प्लेयर है जिनका नाम है ली जैमिन, ठीक है। ली जैमिन आपके चाइना के यहाँ पे प्लेयर है, इनको यहाँ पे हराया था दीपिका कुमारी ने। तो आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि दीपिका कुमारी कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो ये आर्चरी से रिलेटेड है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि कहाँ पर होस्ट किया था, तो ये बेसिकली होस्ट किया था मैक्सिको में। और आप क्लाउडिया शेनबॉम को याद रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि अभी हाल ही में कौन सी कंट्री को यहाँ पे मलेरिया फ्री यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। तो ये हमने पहले भी डिस्कस किया था और आज हम वापस से डिस्कस कर रहे हैं कि अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जिसे हम डब्ल्यू एच ओ के नाम के से जानते हैं, इसने अभी हाल ही में यहाँ पे कौन सी कंट्री को आपका मलेरिया फ्री यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया, तो ये डिक्लेयर करा है इजिप्ट को। आप देख सकते हैं कि इसमें अब यहाँ पे कोई भी यहाँ पे क्या होगा, केस नहीं होंगे मलेरिया के। तो काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, मलेरिया होता किससे है? मलेरिया अगर हम आपसे बात करें, एक मच्छर है जिसका नाम है एनोफिलीस मॉस्किटो, ठीक है, ये लिख देता हूं मैं आपको। एनोफिलीस के काटने से, एनोफिलीस का एक मच्छर होता है, उसके काटने से यहाँ पे आपको मलेरिया होता है। और इजिप्ट का यहाँ पे जो कैपिटल है वो क्या है, इजिप्ट का कैपिटल है आपका कायरो। तो ये चीज भी आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि अभी हाल ही में मलेरिया फ्री कंट्री यहाँ पे कौन सी बनी है, तो वो बनी है आपकी इजिप्ट। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में कौन सी कंट्री ने यूपीआई, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जिसे हम यूपीआई के नाम से जानते हैं, उसमें अपना क्या किया है, उसमें अपना इंट्रोडक्शन किया है आपका जो यूपीआई को। तो बताना है आपको कौन सी कंट्री के द्वारा इसे इंट्रोड्यूस किया है, भूटान, श्रीलंका, यूएई या फिर मालदीव्स के द्वारा। अगर हम आपसे बात करें अभी हाल ही में मालदीव्स ने यूपीआई को अपनी कंट्री में इंट्रोड्यूस करा है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि कौन कौन सी कंट्रीज यूपीआई को यूज करती हैं, तो एक बार मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जिसमें आपकी शामिल है भूटान, दूसरा आपका नेपाल, ठीक है, थर्ड आपका यूएई, फोर्थ आपका सिंगापुर, ठीक है, और, और कौन सी शामिल है आपकी फ्रांस, और आपकी शामिल है मॉरिशस, और आपकी शामिल है आपकी श्रीलंका, ठीक है, और आपकी शामिल है ओमान। तो ये आप आठ कंट्रीज आप याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन केस अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि कौन सी कंट्री ने अभी हाल ही में यूपीआई को अनाउंस किया है, तो आप याद रखिएगा मालदीव्स ने किया है। बट आप याद रखिएगा आठ और कंट्रीज हैं जो आपकी यूपीआई को यूज करती हैं, Bhutan, Nepal, UAE, Singapore, France, Mauritius, Sri Lanka और आपकी ओमान। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में भारत ने fourth nuclear powered ballistic missile submarine यहाँ पे लॉन्च कर दी है और इसका यहाँ पे कोड नेम यहाँ पे दिया गया था एस फोर। तो आपको बताना है इसका बेसिकली नेम क्या रखा गया है, I N S Aridhaman, I N S Chakra, I N S Arihant या फिर I N S Arighaat. ठीक है, अगर हम आपसे बात करें, आपने ये सारी I N S के नाम तो यहाँ पे सुने होंगे, बेसिकली अरिहंत भी सुना होगा, चक्र भी सुना होगा, अरिघाट शायद नहीं सुना होगा। एक बार मैं आपको सारी बता देता हूँ, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, हम लोगों ने अभी तक चार हमारे पास सबमरीन है जिसमें हम लोग कोड के नाम से जानते हैं S one, S two, S three और आपकी एस फोर। तो एस वन की अगर हम बात करें तो एस वन कौन सी है, ये है आपकी चक्र, ठीक है। एस टू की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये कौन सी है, ये है आपकी अरिहंत, ठीक है। एस थ्री की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये कौन सी है, ये है आपकी अरिघाट, ठीक है। और एस फोर जो अभी हाल ही में यहाँ पे लॉन्च की है उसका नाम क्या रखा गया है, उसका नाम रखा गया है अरिधमन, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, आप इस पे स्टार मार्क कर लो। आपसे ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाएगा कि अभी हाल ही में यहाँ पे कौन सी यहाँ पे लॉन्च की गई है, तो याद रखिएगा I N S Aridhaman यहाँ पे लॉन्च की गई है, ठीक है। अच्छा, इसके बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो इसकी जो रेंज है वो कितनी है, वो है आपकी पैंतीस सौ, ठीक है, मतलब तीन हजार पाँच सौ किलोमीटर तक यहाँ पे इसकी रेंज है। अगर हम इसमें रॉकेट वगैरह यहाँ पे लॉन्च करते हैं तो आप इस चीज को भी यहाँ पे याद रखिएगा। चलो, अगर अगर मैं आपसे बात करूँ, अब भी आपको पता होगा B L F, B L F यहाँ पे जो हमारा शिप से हम लोग कम्युनिकेशन करेंगे उसका यहाँ पे सेकंड सेंटर यहाँ पे बनाया जाएगा। वो कहाँ पे बनाया जाएगा, वो बनाया जाएगा आपका तेलंगाना में। और ये कब तक कंप्लीट हो जाएगा, ये कंप्लीट हो जाएगा आपका दो हज़ार सत्ताईस तक। अगर आपने पूरे पुराने CURRENT AFFAIRS देखे होंगे तो आप चीज़ों को डेफिनेटली यहाँ पे चीज़ों को लिंक कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी आपकी स्वावलंबन 2024, ये बेसिकली अब आपका थर्ड एडिशन यहाँ पे होने वाला है, तो आपको बताना है कौन सी आपकी सिटी में होगा, वाइजैक, न्यू दिल्ली, गोवा या फिर चेन्नई। अगर हम आपसे बात करें जो स्वावलंबन यहाँ पे जो होता है इंडियन नेवी के द्वारा, इसमें जो हमारा नेवल में क्या क्या हम इनोवेशन कर सकते हैं, हम कैसे यहाँ पे इंडिजीनियसली चीज़ों को यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। जैसे अभी हम लोग सबमरीन डेवलप कर रहे हैं, जैसे आपने देखा होगा कलवारी क्लास के हमने वक्शीर को यहाँ पे किया है, ठीक है। तो ऐसे हम लोग और क्या क्या इंडिजीनियसली चीज़ों को डेवलप कर सकते हैं, यही आपका स्वावलंबन में यहाँ पे चीज़ें डिस्कस की जाती है। तो याद रखिएगा ये कहाँ पे होगा, ये होगा आपका नई दिल्ली में। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं हाल ही में आपके जो मिलिट्री लीडर है जिनका नाम है लॉन्ग सुंग। लॉन्ग सुंग अभी हाल ही में कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट बने हैं? सिंगापुर, वियतनाम, हांगकांग या फिर इंडोनेशिया? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपसे ये मिलिट्री लीडर रह चुके हैं और अब यहाँ पे ये बन चुके हैं प्रेसिडेंट। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें तो ये बने हैं बेसिकली वियतनाम के। और वियतनाम के अगर हम कैपिटल की बात करें तो ये बेसिकली क्या है, इसका कैपिटल है आपका हनोई। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अभी हाल ही में कौन सी साउथ कोरियन रिवर प्रोजेक्ट है जो कि as a rejuvenation of Musi river का मॉड्यूल यूज किया जाएगा उस रिवर का। तो बेसिकली अगर हम आपसे बात करें ये जो मूसी रिवर है, ये मूसी रिवर की अगर मैं आपसे बात करूँ ये किसकी ट्रिब्यूटरी है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये बेसिकली आपकी ट्रिब्यूटरी है कृष्णा रिवर की, ठीक है। और अगर मैं आपसे बात करूं ये आपकी कहाँ पे बहती है, ये बहती है आपकी तेलंगाना में। और तेलंगाना में आपको पता है बीएलएफ सेंटर जो नेवी का है वो यहाँ पे आ रहा है 2027 तक, जिससे हम लोग शिप से यहाँ पे डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपका कौन सा साउथ कोरियन रिवर है जिसका यहाँ पे मॉडल उठा के इसे यूज किया जाएगा मूसी रिवर में, तो ये बेसिकली हान रिवर का जो मॉडल है साउथ कोरिया में यूज किया गया था, उस मॉडल को हम डायरेक्ट यहाँ पे यूज करेंगे। आपका जो मूसी रिवर है जो कि कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है, इसमें हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो कालिदास सम्मान अवार्ड है ये बेसिकली आपके आर्टिस्ट रघुपति भट्ट को यहाँ पे दिया गया है, नवाजा गया है। तो आपको बताना है ये कौन से स्टेट का ये अवार्ड है। प्रीवियसली हम लोग ऑलरेडी इस क्वेश्चन को यहाँ पे कर चुके हैं, तो आपको अगर याद होगा तो मैंने आपको बताया था ये बेसिकली मध्य प्रदेश का ये अवार्ड है। और राजकुमार हिरानी साहब को भी अभी एक अवार्ड दिया गया था, नेशनल किशोर अवार्ड। अच्छा, कालिदास की एक इंपॉर्टेंट पुस्तक के बारे में बता देता हूँ। उनकी एक पुस्तक है जिसका नाम है मेघदूत, ठीक है। तो ये काफी एक प्रचलित पुस्तक है, आप इसके बारे में याद रखेंगे। और ये पुरस्कार आपका जो आर्टिस्ट है रघुपति भट्ट, इनको यहाँ पे नवाजा गया है, काफी एक इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट है और मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा यह अवार्ड दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं हाल ही में second edition of Sagar Kavach exercise. जैसा कि आपको पता है हर बार यहाँ पे SAGAR कवच एक्सरसाइज होती है और फर्स्ट एडिशन आपको पता होगा, लास्ट टाइम भी हम लोगों ने पढ़ा था। फर्स्ट एडिशन जो SAGAR कवच एक्सरसाइज का हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था आपका आंध्र प्रदेश में, ठीक है, आंध्र प्रदेश में इसका यहाँ पे फर्स्ट हुआ था। और जो अब सेकंड एडिशन है वो कहाँ पर होने वाला है, ठीक है, तो सेकंड एडिशन आपका कहाँ पर होगा? ये होगा आपका, ये थोड़ा गलत लिख दिया है यहाँ पे, यहाँ पे लिखना था गुजरात एंड दमन एंड दीव, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका कहाँ पर होगा? ये होगा आपका गुजरात एंड दमन एंड दीव में, ठीक है। तो याद रखिएगा जो सेकंड एडिशन आपका SAGAR कवच एक्सरसाइज का होगा वो होस्ट किया जाएगा आपका गुजरात एंड दमन दीव के द्वारा। और फर्स्ट आपका कहाँ पर किया गया था? ये किया गया था आपका आंध्र प्रदेश में, इसको आप यहाँ पे याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपसे पूछा गया है कि जो कॉप 16, पहले तो मैंने अभी कमेंट सेक्शन में देखा था बहुत सारे लोग यहाँ पे COP 29 is different conference of parties उसे कहा जाता है। और ये देखो ये आपकी होती है प्रॉपर तरीके से बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पे, ठीक है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पे ये होती है। जैसे आपसे कॉप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस होती है और ये बेसिकली बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए कॉन्फ्रेंस की जाती है। तो अगर हम आपसे बात करें इस बार की जो कॉप 16 है वो कहाँ पर होगी, वो कहाँ पर हुई, तो वो होगी आपकी कैली कोलंबिया में, ठीक है, कैली कोलंबिया में। और अगर हम बात करें आपसे कॉप 15 कहाँ पर हुई थी, तो ये हुई थी आपकी कनाडा में। और अगर मैं आपसे बात करूं इस बार की जो थीम है वो इसकी थीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी थीम है आपकी peace with nature. Star mark कर लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थीम है, एग्जाम में डायरेक्ट पूछी जाएगी। और अगर आपसे पूछ लें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो क्लाइमेट चेंज के लिए होती है कॉप 29 कहाँ पर होगी, तो वो होगी आपकी अजरबैजान में, आपकी नवंबर में ही होगी। और आपकी जो कॉप 28 हुई थी वो कहाँ पर हुई थी, वो हुई थी आपकी दुबई में। सेम क्वेश्चन उठ के आपका सीएपीएफ में पूछ लिया गया था, क्या पता नेक्स्ट बार आपसे कॉप 16 और कॉप 15 का भी पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में ऋत्विक चौधरी और आपके जो अर्जुन खाड़े हैं इनने अभी हाल ही में Almaty open men's double title यहाँ पे जीत लिया है। तो आपको बताना है कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है। अगर हम आपसे बात करें अलमाती, अलमाती कौन सी सिटी में, कौन सी कंट्री में, तो ये बेसिकली आपके कजाकिस्तान में, ठीक है। अच्छा, भारत और, भारत और कजाकिस्तान, भारत और कजाकिस्तान एक एक्सरसाइज करता है जिसका नाम है आपका कजिंद, ठीक है। और ये कजिंद इस बार कहाँ पर हुई, ये हुई आपकी औली। औली कहाँ पर है, औली है आपका उत्तराखंड में। तो स्टार मार्क कर लो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज कजिन जो कि आपकी भारत और कजाकिस्तान के बीच में होती है। तो अलमाटी से तो हमने चीजों को लिंक कर दिया, बट अगर हम आपसे बात करें अलमाटी ओपन टाइटल किसने जीता, तो ये जीता ऋत्विक चौधरी और अर्जुन खाड़े ने, जो कि आपके टेनिस से आपके रिलेटेड है, ठीक है।
अच्छा, मैं अगर बात करूँ रोहन बोपन्ना, रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एडवन, ये भी अभी यहाँ पे कोई सेमीफाइनल में पहुँच चुके हैं। अब देखते हैं इनके फाइनल्स के रिजल्ट्स यहाँ पे क्या होते हैं। तो जो भी होगा मैं आपको उसके लिए आगे अपडेट कर दूँगा। बस मेरे को न्यूज़ फीड्स में आया था तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। रोहन बोपन्ना अगर हम आपसे बात करें तो ये ओल्डेस्ट आपके टेनिस प्लेयर है जो ग्रैंड स्लैम्स में खेले थे, और इनके साथ जो डबल्स में खेलते हैं उनका नाम क्या है, उनका नाम है मैथ्यू एडविन, ठीक है। और ये कहाँ से हैं, ये हैं आपके ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया से अगर मैं बात करूँ तो ये international film festival of India की फोकस कंट्री भी यहाँ पे शामिल है। आगे बढ़ना है। नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में जो ई श्रम, ई श्रम जो पोर्टल है वन स्टॉप सॉल्यूशन, ये बेसिकली क्या करेगा, क्या ये अनऑर्गेनाइज वर्कर्स को लोन देगा, ठीक है, क्या ये मीडिएट करेगा यहाँ पे स्कीम्स को, ठीक है, क्या ये बेसिकली प्रमोट करेगा skill development among unorganised workers, क्या ये यहाँ पे इंटरनेशनल जॉब प्लेसमेंट्स यहाँ पे प्रोवाइड करेगा, ठीक है, बताइए। तो ये बेसिकली आपका क्या करेगा, प्रमोट करेगा skill development among unorganised workers, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो अनऑर्गेनाइज यहाँ पे जो वर्कर रहेंगे उनको क्या करेगा यहाँ पे ये आ, मतलब स्किल्स यहाँ पे प्रोवाइड करेगा। तो ये चीज को आप याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, ये बेसिकली मतलब अगर हम बात करें ये बेसिकली कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो ये बेसिकली लॉन्च किया है ministry of labour and employment के द्वारा, ठीक है। Ministry of employment and labours के द्वारा इसे किया गया है। uh, मैंने क्या बताया आपको, स्किल डेवलपमेंट, ठीक है, स्किल डेवलपमेंट करेगा या फिर स्कीम्स के लिए करेगा। दो मिनट रुकिएगा। ये जो ई श्रम पोर्टल है, ये ई श्रम पोर्टल थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो गई थी। यहाँ पे याद रखिएगा जो ई श्रम जो पोर्टल है ये बेसिकली क्या करेगा, ये जो आपके अनऑर्गेनाइज वर्कर्स हैं उनको कौन-कौन सी जो स्कीम्स यहाँ पे पता नहीं होती उसके लिए यहाँ पे ये हेल्प करेगा, ठीक है, ना कि ये, ये प्रमोट करेगा स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो गई तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। और ना ही ये ऑर्गेनाइज जॉब प्लेसमेंट के लिए हेल्प करेगा, ना ही ये लोन में हेल्प करेगा, ये सिर्फ आपका स्कीम्स में हेल्प करने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ब्रिक्स ने अभी हाल ही में यहाँ पे ऑफिशियली अनाउंस किया गया है कि हम लोग इतने members as a partner countries हम लोग जोड़ रहे हैं। तो उसमें कितने मेंबर्स ये लोग जोड़ेंगे, 12, 13 या फिर 14, 15, ठीक है। अगर हम आपसे बात करें इसमें बहुत सारी कंट्रीज यहाँ पे एड ऑन होने वाली हैं, बट अगर मैं आपसे बात करूँ कि इनको फुल टाइम यहाँ पे कंट्रीज नहीं बनाया जाएगा, ये सिर्फ यहाँ पे 13 कंट्रीज होगी। और आपको मैंने बताया भी था 16 जो एडिशन है वो कहाँ पर हो रहा है, ये हो रहा है आपका कजान रशिया में, ठीक है।
और बेसिकली मैंने आपको इसके बारे में ऑलरेडी सारी चीज़ें यहाँ पे बता चुका हूँ, इसके जितने भी मेंबर्स हैं वो मैं बता चुका हूँ। एक यहाँ पे करेंसी भी यहाँ पे लॉन्च की गई है, अभी इसे ऑफिशियली नहीं बनाया गया है, बट वो ब्रिक्स का एक पुतिन नोट लेके यहाँ पे घूम रहे थे एक वीडियो में, तो वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अभी हाल ही में आर्मी ने यहाँ पे लॉन्च किया है अग्नि अस्त्र। तो आपको बताना है ये कौन ये क्या है। ठीक है, अग्नि अस्त्र की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये बेसिकली क्या है, ये एक डिटोनेशन ड्राइव है। ठीक है, डिटोनेशन एक डिवाइस है। और अगर मैं आपसे बात करूं, हमने अभी कुछ डिवाइस और किसी के बारे में हमने पढ़ा था, जैसे आपको पता होगा थर्ड, अच्छा थर्ड हम लोगों ने पढ़ा था ना, थर्ड क्या है बताओ। <clears throat> एक हमने सेवेक्स भी पढ़ा था, ठीक है, और क्या पढ़ा था हमने, एक गौरव पढ़ा था, गौरव भी पढ़ा था, और क्या पढ़ा था हमने, एक कमास पढ़ा था, कमास भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंडियन एयरफोर्स इसे इंडक्ट करने वाला है। एक हमने अस्मिता पढ़ा था। चलो पहले तो पांच ही बता दो। देखो अगर हम आपसे बात करें थर्ड क्या है, तो थर्ड आपका जो यूएस है वो आपका इसराइल को यहाँ पे भेजेगा, DEFENCE मिसाइल सिस्टम है ये, मिसाइल सिस्टम है ये। सेवेक्स की अगर मैं आपसे बात करूँ तो ये बेसिकली क्या है, एक्सप्लोजिव है, और ये बेसिकली क्या है, ये आपका ग्लाइड बॉम्ब है गौरव, तो इसको भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। कमास की अगर मैं आपसे बात करूं तो ये एक टाइफून व्हीकल है, टाइफून व्हीकल है। और अस्मिता आपको सबको पता होगा, ये आपकी सब मशीन गन है, ये अभी भी न्यूज में आई थी जब इसको यहाँ पे अडॉप्ट किया गया, तो आप इस चीज को याद रखिएगा। थर्ड, सेबेक्स, कमास और यहाँ पे अस्मिता। और अग्नि अस्त्र बेसिकली क्या है, ये आपका एक डेटोनेशन डिवाइस है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हम बात करते हैं हाल ही में जो यूफा, ठीक है, यूफा अभी हाल ही में अराइव की गई है कोची में, तो आपको बताना है यूफा कौन सी कंट्री की है। बेसिकली अगर हम आपसे बात करें यहाँ पे मैरीटाइम इंटरनेशनल जो एक्सरसाइज वगैरह है वो चलती रहती है, तो उसी के संदर्भ में आपका जो यूफा है वो इंडिया यहाँ पे आई है और कोची में यहाँ पे इसे डिप्लॉय किया गया है। तो आपको बताना है कौन सी कंट्री की है, यूएसए, रशिया, जापान या फिर सिंगापुर। जैसे हमारी जैसे हमारी शिवालिक है वो भी घूमती फिरती रहती है, वैसे इनकी यूफा हमारे देश में आई है, कोची में आई है, इसलिए एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हो जाता है। तो यूफा अगर हम बात करें तो कौन सी कंट्री की है, तो ये है बेसिकली आपकी रशिया की, जहां पर आपकी सिक्सटीन्थ ब्रिक्स समिट यहाँ पे होस्ट की जा रही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में किस बैंक की यहाँ पे पाम कौर को फर्स्ट फीमेल सीएफओ यहाँ पे बनाया गया है, HSBC, Standard Chartered, Citi Bank या फिर नन। अगर मैं आपसे बात करूं, ये बैंक काफी दर्शकों यहाँ पर यहाँ पे पुराना है, इसकी स्थापना हुई थी 1865 में, और जो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, इसका हेडक्वार्टर स्थित है आपका लंदन इंग्लैंड में। तो ठीक है, याद रखिएगा इसकी जो फर्स्ट फीमेल सीएफओ बनाया गया है वो बनाया गया है पाम कौर को, और ये बैंक है आपका एचएसबीसी बैंक। याद रखिएगा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी स्थापना अट्ठारह में यहाँ पे की गई थी। तो आशा करता हूँ आपको ये जो CURRENT AFFAIRS के DAILY सेशन से पसंद आ रहे होंगे। और मुझे लगता है क्योंकि जहाँ पर न्यूज़ रहती है मैं आपको एक दिन में करवा देता हूँ, जहाँ पर नहीं होती है डिले हो जाता है तो मैं उसे दो दिन में अंडर कवर करवा देता हूँ। ऐसे ही DAILY CURRENT AFFAIRS के लिए DESIRETOLEARN को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको जो CURRENT AFFAIRS हैं वो आपको DAILY बेसिस पे कवर करना ही पड़ेंगे, ठीक है। क्योंकि आप जब मंथली CURRENT AFFAIR करने जाते हो, चाहे वो कितना भी सॉलिड मेंटर हो या कोई हो, चाहे मैं, मैं भी अपनी बात करूं तो कुछ ना कुछ चीज़ें यहाँ पे स्किप हो ही जाती है और शायद वही आपके एग्जाम में अगर आ जाती है तो दो या तीन नंबर की यहाँ पे बात आ जाती है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।